नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है अपने यूटूब चैनल एबेस क्लासेस पे और दोस्तों आज बात करते हैं एक नए क्लास नए टॉपिक को लेकि अब कलन ये अब कलन जो टॉपिक है वो लगभग सभी क्लासों पे कुछ जैसे कक्छा ग्यार्मी से अब जब आप माच से चैप्टर ऐसे हैं जो कि आपकलन और समाकलन से संब्धी थे तो इसी से लगभग लगब 35 नमबर आने के चांसेस रहते हैं आप कलन और समा कलन से हैं आसार उम्मित करता हूँ कि आप लोग इस वीडियो को अच्छे से समझ पाएंगे तो चलिए बात करते हैं आप कलन की बारे में और इसकी पूरे फार्मूला किस प्रकार से हैं पूरा बिदिवत रूप से म डिफ्रेंसेशन है तो d upon dx करना ही पड़ेगा डिफ्रेंसेशन इसका पहचान है डिफ्रेंसेशन है जैसा यह आप खलन करते हैं तो यह आजाता है n x के पावर n माइनस 1 अच्छा इसको याद कैसे करेंगे अपन कूई को तो करना अप कलन है जब सवाल लगाएंगे तो उस सबसे पहले में यह आपन d upon dx का जब x power n का आप कलन करेंगे तो यह आप कलन हो जाएगा जब आप कलन हो जाएगा तो d upon dx हट जाएगा ठीक है बचेगा अपना x है तो x के पहले यहाँ पर देखते हैं देखिए अब x का मतलब कोई भी number हो सकता है जैसे x के पहले हमाँ अपन 10 भी ले सकते हैं तो यह चीज भी मैं आप लोग को बताऊँगा सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं यह x हमारा x ही रहेगा और जो उपर है वो सामने आ जाएगा ठीक है जैसे उपर यहन है तो सामने आ गया यदि 10 होता तो 10 x हो जाता और यहन जो रहेगा यहन में एक minus कर देना है तो यहन minus 1 हो जाएगा जैसे example के तोर पे आपको मैं ना तो d upon dx करेंगे और देखेंगे तो यह n हो जाएगा और 10 power में है तो यह 10 के minus 1 हो जाएगा और जो 10 हमारा था वो सामने आ जाएगा तो इसका क्या हो जाएगा यह 100 यहाँ पर हो जाएगा ठीक है तो यह हो जाएगा 10 x के power 9 यह अब कलन हो जाएगा कि इसका ठीक है x के power 10 इनका इस प्रकार से उसी प्रकार से ये सूत्र अपना है तो इस सूत्र को अपन याद कर लेंगे ताकि हम उस प्रकार से निकाल सके छोटे-छोटे सवालों को भी हल कर सकते हैं रही बात दूसरा यहाँ पर अब कलन में E के पावर X का अब कलन क्या होता है तो E के पावर X ही होता है जब भी आपको कभी भी जरूरत पड़ेगा E के पावर X का अब कलन तो E के पावर X ही ही होगा इसके आगे अपन चलते हैं बात करते हैं देखिए इसी प्रकार से छोड़ा सुत्र ज्यादा है और इनी ऐसे सुत्र मैं लिया हूँ जो कि आप लोग को बहुत ज्यादा जरूरी है इनको याद भी करना पड़ेगा तो याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं यहाँ पे याद ही करा दे रहा हूँ कि E के पावर X का E के पावर X हो जाएगा अब कलन कहीं भी जरूरत हो और किसी जैसे X का कभी भी X का अब कलन एक होता है ध्यान रहे लेकिन जो समा कलन है ठीक है वो इसका उल्टा होता है य चलिए बात करते हैं C अच्छा कोई भी यह दिया पना constant value है तो वहाँ पर उसका 0 होगा जैसे माल लेजिए 8 का अब कलन क्या होगा तो 8 का अब कलन 0 होगा कोई भी संख्या है तो उसका जो अब कलन है वो 0 होगा ठीक है ध्यान रहे चलिए अब अब अपने रोल पर उतर आते हैं Sine X Cos X जो की main है तो Sine X का अब कलन ने दि होता है तो इसका जिस्ट उल्टा हो जाता है Cos X ध्यान रहें लेकिन Cos X का जो अब कलन होगा वो माइनस Sine X होगा ठीक है यहां पर हो जाएगा Cos X का उल्टा minus Sine X हो जाएगा क्योंकि Cos का अपन यहां पर कर रहे हैं इसके बाद अपन देखते हैं Log का अच्छा Log बाल अपना बाद में देखेंगे पहले यहां पर देखते हैं 10 X एक साइट से Sine Cos 10 Cos X Cos X तो 10 X का देखते हैं तो अब कलन होगा Sec 2 X क्योंकि 10 के बाद kaуч आता है फिर सेक आता है तो इस प्रकार से आत कर सकते हैं Sec 2 X और kaut X का इदी करते हैं durum काट X का तो – zer क्ट सेक स्कुर X होता है ठीक है ध्यान देखते हैं इसके बाद अपन देखते हैंill sec x का, तो sec x का होता है sec x 10 x, अब देख लीजिए, यहाँ प्याद कर सकती, कि 10 का sec से संबन था, तो यहाँ पर sec ka 10 से, तो sec x का sec x 10 x, और cosec x का, यहाँ पर देख सेकते हैं, cought का cosec square x था, तो ऐसी प्रकार से, coss词 x का हो जाएगा, minus cosec x cot x, ठीक है यह हो जाएगा अब यहाँ पर देखते है अब यदि कोई भी नमबर यदि जैसे मालेज यह यू लिया है और भी दोनों यदि गुड़े में है तो इन दोनों को जोड़ दिया जाता है ठीक है तो यू सामने आएगा तो भी एक बार अफकलन होगा और भी सामने आएगा तो यू का अफकलन हो जाएगा ठीक है इसके बाद यहाँ पर देखते है लॉग का ए के पावर एक्स का एदि करते हैं तो ए के पावर एक्स का ए के पावर एक्स लॉग ए हो जाएगा क्योंकि ए ही होना चाहिए दूसरा यहां पे नंबर नहीं होगा ठीक है be upon b का अधी होगा तो यह बटे में हो जाएगा तो यह जाद याद करने की जरौत नहीं है इसके बाद यहां पे देखते हैं तो यहां पे जो यह है यह भाग का है यह गुड़े का है जैसे दो नंबर तो यहाँ पर गुड़ा का है ठीक है भाग में थोड़ा संतर यह है कि सबसे पहले हर का हम हर को सामने लिखते हैं तो अंस का आप कलन करते हैं फिर माइनस करके अंस का जो यहाँ पर अच्छा लिखेंगे तो हर का आप कलन करेंगे बटे पूरे के बट्टे b square हो जाएगा ठीक है यहाँ पर log का देख लेते हैं तो log बाला जो था log x कहादी अपन कहीं पर अब कलन आएगा d upon dx log x रहेगा तो 1 upon x हो जाएगा सीधी तोर पर तो यह यहाँ पर एक और इसको देख जाएगा कि यह अपन d upon dx किसका करते हैं एक पावर x का करते हैं तो a सामने आ जाएगा और e के पावर x e हो जाएगा ठीक है एक पावर minus x का करते हैं तो minus सामने आएगा और a और e के पावर minus a हो जाएगा इस परकार से यहाँ तक हो गया इसके आगे चलते हैं अपनको inverse वाला देखना है तो उसके तोर पे क्या करेंगे क्लास 11 वालों को थोड़ा से difficult लग रहा होगा लेकिन 12 वाले इस चीज़ को पढ़ चुके हैं 11 वालों को पढ़ना ही पढ़ेगा ताकि 12 में भी काम देगा और 11 में भी काम देगा लेकिन 12 वाले पढ़ चुके होंगे आसा करता हूँ यदि नहीं पढ़े होंगे तो उनको पढ़ना ही पढ़ेगा तो इसको पढ़ लीजीगा d upon dx sin inverse x अभी तो sin x पढ़ेते हैं अब sin inverse x करेंगे ठीक है यहाँ पर हो जाएगा सभी में x रहेगा तो sin inverse x का हो जाएगा 1 upon root over 1 minus x square ठीक है और यदि cos inverse x का करते हैं तो वही चीज माइनस में हो जाएगा उसी परकार से 10 inverse का दिकरते हैं तो 1 upon 1 plus x square हो जाएगा और cot inverse x का करते हैं तो माइनस में वही चीज हो जाएगा second inverse x का करते हैं तो वही चीज माइनस में होगा 1 upon 1 x k power x square minus 1 over root और यहाँ पर cos x square x का दिकरते हैं तो 1 upon xarme about root x square minus 1 करते हैं ठीक है तो यहाँ पर उल्टा हो जाएगा cos का माइनस होगा तो cos का पलस होगा लेकिन 10 का plus और cot का माइनस और sin का plus होगा cos का माइनस हो जाएगा तो इस प्रकार से यह जो कुछ सूत्र थे आप लोग के लिए यह कंप्लीट यहां पर मैं कर चुका हूँ तो आप लोग देख लीजेगा बिल्कुल और वीडियो अच्छा लगी तो एक बार जरूर सेयर कर दीजेगा और यदि जो भी यदि समझ नहीं आता तो आप वीडिय प्रकार देखिए ता कि आप लोग को पूरा क्लियर हो जाए क्योंकि मैं आसा करता हूँ कि यह क्लियर कर दिया हूँ और इससे भी और भी ज्यादे क्लियर करना होगा तो आप बता दीजेगा नेक्स्ट वीडियो में जरूर से जरूर पूरा क्लियर कर दूँगा जब आप पढ़ाएंगे तो इनको याद कर रहेंगे आप तो यू जाएगा और जब यू जाएगा तो वहाँ पे आप लोग को दिक्कत नहीं होगा क्योंकि अपन के जोड़ गटाना बनता है तब जाके आगे गुड़ा और भाग बन जाता है उसी प्रकार ये है तो इनको आप लोग को पढ़ना पढ़ेगा याद करना पढ़ेगा किसी भी तरीके से इसलिए इन सबी को तयार रखें और जैसे ही अपन इस क्लास पे चलेंगे तो अपन की स्टार्ट हो जागा तो चाहिए ओ क्लास 9th के हो 10th हो 11th हो 12th हो किसी भी क्लास के हो कॉलेज वाले भी हो बिलकुल इसको याद कर लीजेगा तो वीडियो कैसा लगा एक बार लाइक कर देना चैनल मेने तक बार चैनल को सब्सक्राइग परके भी लाइक और प्रेस कर लीजेए मिल दे नेक्ट वीडियो पर दब तक लिए जय हिंद बंदी मातरम